एक बहुत एतिहासिक फैसला है माननी सर्वोच चनैले का क्योंकि सर्वोच चनैले ने भी इस बात को माना कि गिरिफ्तारी की टाइमिंग जो थी वो कहीं न कहीं केजरिवाल जी को चुनाव परचार से रोकने की टाइमिंग थी नर्विन केजरिवाल को सिर्फ अभी अंत्रिम राहत में लिए केजरिवाल जी के खिलाफ है क्या आप मुझे बताईए क्या है इस मामले में ना इसका सीर है ना पाउं है प्रधान मंत्री ने हाल ही में ये कहा है कि तीन फीजदी मामले ही ऐसे हैं जो नेताओ के उपर है जबकि 97% केसिज जो है वो ब्योरोक्राट्स पर है वो लेंड माफिया पर है यह अपने आप में बड़ी हास्यास पत बात है वो भारत के प्रधान मंत्रियों के ऐसी बात कहना है क्या कन्विक्शन रेट है एडी का आपको पता है 0.5% मेरे खुद के मामले को लेके कितने लोगों से पूस्ता चुई कितने लोगों से आपने चाह पेमारी की परेशान किया तो इसलिए प्रधान मंत्री को इस तरह से जूट नहीं बोलना चाहिए पार्टी के चार बड़े टॉप लीडर्स को उठाकर जेल में डाल दिया और किसी भी पार्टी के एगर चार बड़े लीडर्स को कोई जेल में डाल दे कोई गरफकार करा दे तो पार्टी टूट जाती है आम आदनी पार्टी का जन्मी आंदोलन की कोक से हुआ है आप हमसे इस फिल्ड पे खेलना चाहिएंगे कभी नहीं जीत पाएंगे मैं भाजपाईयों को सला दे रहा हूं ऐसे मत करो कभी हमसे इस आधार पे तुम नहीं जीत सकते हैं कि तुम हमें प्रतारित करो और सोचो क कि तुम जीत जाओगे वो गलत फिल्ड पे खेलना है यह हमारी पीछ है कि हमारी पीछ पे आगे हमसे आप कैसे जीत सकते हैं अर्विंद केजरिवाल क्यूंकि प्रचार के लिए उपलब्ध हैं आपके पास तो आपको लगता है कि चुनाव यहां से पल्टेगा और बदले इंडिया गडबंधन को बहुत फादा होगा केजरिवाल जी के बाहर आने से और वो प्रचार के लिए जाएंगे भी दूसरी जगों पर आप देखिएगा कि चार जून को जो उन्होंने कहा भी है आज कि इंडिया गडबंधन की सरकार बनेगी और जो वादे हमने जनता से कि इसको पूरा करेंगे देखिए आज उन्होंने दो तीन बहुत महत्यकून बाद उठाई एक तो उन्होंने कहा कि यह वन नेशन वन लीडर के फॉर्मूले पर मोदी जी काम करते हैं और इन्होंने पूरे विपाक्ष को निप्टाया योगी आइतनाथ मोदी जी के लिए चालेंज है दूसी जेपी के अंदर उनको कोई नेता ऐसा नहीं चाहिए जो लगता है कि दूर दूर तक उनको कहीं चुनोंती दे सकता है और उनको अपने सबसे करीबी यार के लिए रास्ता बनाना है यहां पर मुख्यमंत्री कह रहे हैं अर्विंद केजरिवाल की 220 से 230 सीट जो है वो बीजिपी को मिल सकती है यह कैलकुलेशन कैसे कि आपने अब यह कह रहे हैं 400 पार 400 पार 400 पार जनता इनको कह रहे है तड़ी पार तड़ी पार तड़ी पार और आप देख लीजिएगा कि 300 से ज़्यादा सीटें इंडिया गडवन्दन की आएंगे इस वागा दिली के मुखे मंत्री अर्विंद केजरिवाल को सर्वोच नियायले से अंतरिम जमानत मिली है और एक जून तक अब वो बाहर रहेंगे प्रचार करेंगे 11 मई को अर्विंद केजरिवाल बजरंग बली के दर्शन करने के लिए पहुँचे और उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस बुलाई थी लेकिन वो प्रेस कॉन्फरेंस कम उनकी रैली ज्यादा लग रही थी लेकिन अब क्या प्रचार की स्ट्राटेजी में तबदीलिया होंगी किस तरीके से अर्विंद केजरिवाल को अंतरिम जमानत मिलने के बाद आम आदमी पार्टी अपनी रणीती बदलेगी और क्या कुछ हमें आने वाले समय में देखने के लिए मिलेगा इस पर बातचीत क आँ कि एक बहुत एतिहासिक फैसला है माननी सर्वोच चनैले का क्योंकि सर्वोच चनैले ने भी इस बात को माना कि गिरिफतारी की टाइमिंग जो थी वो कहीं न कहीं केजरिवाल जी को चुनाव परचार से रोकने की टाइमिंग थी आप देखिए कि ये मामला दो साल से चल रहा है आप एक देश की सबसे प्राइम जांच एजनसी वो दो साल में अपना इंवेस्टिगेशन पूरा नहीं कर पा रही है जिस मामले में साथ साल की सजा है उस मामले में अगर साथ साल तक आप जांच करते रहेंगे तो फिर आपकी इस जांच एजनसी का मतलब क्या कि आप आप कह रहे हैं कि हम दो साल से जाच कर रहे हूं ठीक चुनाओ के पहले के जिवाल का परिस्ट कर रहे हैं तो कहीं न कहीं मोधी सरकार का और उनकी जाचिजंसी का इंटेंसन उनकी नियत बिलकुल क्लियर थी इस मामले में कि केजरिवाल को गरिफतार करो चुनाओं से प्रचार से रोको इनको और इसी के कारण ये अंत्री म्राहत मिली इसके लिए मानी सर्वोच चिनयाले का बहुत आभार और उनके फैसले का हम लोग स्वागत करते हैं इस फैसले से भारत के संव एक जवाब आया है इस सवाल पर जो आप लोग पूछते रहे हैं और आप लोग मुद्दा उठाते रहे हैं कि सरकार जो है वो जांच एजनसी का दूर उप्योग कर रही है प्रधान मंत्री ने हाल ही में ये कहा है कि तीन फीजदी मामले ही ऐसे हैं जो नेताओं के उपर ह जबकि 97% केसिज जो है वो ब्योरोक्राट्स पर है वो लेंड माफिया पर है वो इस तरह के अपराधियों पर है ये अपने आप में बड़ी हास्तियास पत बात है वो भारत के प्रधान मंत्रियों के ऐसी बात कहना है क्या कन्विक्शन रेट है एडी का आपको पता है 0.5% पिछले 10 साल में उन्होंने 7000 छापे मारी की हैं और ऐसे वो गुम्राह नहीं कर सकते देश को सपोच कीजिए वो एक नेता को टार्गेट करते ममता बेनरजी को ग्रिफ्तारी करते हैं उनके एक मंत्री को छापे मारी कितने लोगों पर होती है कितने लोगों पर होती है कितने लोगों की अरेस्ट करते हैं वो पूरे आफिस के स्टाफ को परिशान करना है घर वालों को परिशान करना है अब आप कहेंगे वो तो पॉलिटीशन है नहीं उनको पॉलिटीशन के केटेगरी से आप बाहर कर देते हैं एक पॉलिटीशन मैं आपको एक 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 जांपल देता हूं अनिल देस्मूक 171 चाहपे मारी हुई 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 कितने लोगों से पूस्ता चुई कितने लोगों से आप ने चाहपे मारी की परिशान किया तो इसलिए मैं यह कैरा हूं कि प्र इडी की जो पूरी की कारवाई होती है वह कारिट करके पार्टियों को तोड़ने के लिए बीजेपी के इशारे पर और उसके बाद विधायकों और सांसदों को मंत्रियों को तोड़ा जाता है बीजेपी में मिलाए जाता है यही खेल इनका चल रहा है अब बता ही जिन लोगों पर अब शगन मुझबल की फाइल नहीं मिल रही उनको और अजीत पवार की जांच खतम हो गई सारे आरोप से मुक्त हो गए वो तो यह क्या सीधे तौर पे दिखने ही रहा है साफ तौर पे कि वही एक आदमी पे जिस पे खुद देश के प्रधान मंत्री ने सतर हजार करोण के ब्रस्टाचार का सिचाई घोटाले का आरोप लगा मंत्री बना दिया उनको तो यह क्या है जिसको कहते हैं कि खुले आम भरस्टाचार का समर्थन वह भारत के प्रधान मंत्री और उनकी पार्टी कर रही है जिन लोगों पे लोग खुद से आरोप लगाते हैं उन्हीं लोगों को पार्टी में लाते हैं उन्हीं लोगों को मं मुख्य मंत्री बनाते वाटर घोटाले पे जो हिमन्त विश्व सर्मा के खिलाब बुकलेट जारी वई थी वह मैंने तो नहीं जारी की थी ना खुद बीजेपी ने जारी की थी और उसी व्यक्ति को उन्होंने मुख्यमंत्री बना दिया असोग चौहांट में प्रधानमंत्री जी का बयान है फौजियों की बिध्वाओं के पैसे जिस आदमी ने खाए अब आपकी पार्टी में आगे तो फौजियों की बिध्वाओं क रायं जाता है और जो इनके खिलाफ करा होता है उसको पक्रणा पडाओं करके जील में डालते हैं केजW erfolgreich को अपने जेल में डाल दिया मनिस्टी कि आपकी नहीं टूटी तो आपकी पार्टी ना तूटने की क्या वजए कि आपको जेल की कोक से निकले हुए है आम आदनी पार्टी का जन्म ही आंदोलन की कोक से हुआ है आप हमसे इस फिल्ड पे खेलना चाहेंगे कभी नहीं जीत पाएंगे मैं भाजपाईयों को सला दे रहा हूं ऐसे मत करो कभी हमसे इस आधार पे तुम नहीं जीत सकते हैं कि हमारी पीछे संगर्स करना हमारी पीछे को कि आप सोचते हैं कि हमें जेल में डालके आप जीत जाएंगे तो कैसी गलत त्वयमी अपने पाल लिए इसमें कभी आप सफल नहीं हो अभी राहत आपको तो नियमत जमानत मिली है लेकिन अर्विन के जिवाल को सिर्फ अभी अं कि एक व्यक्ति कि बारा बयान देता है सरद रड़ी और दस बयान में केजरिवाल जी का नाम नहीं लेता है अन्तिम दो बयान में नाम लेता है उसके बाद उसको बेल मिल जाती है दस बयान में जिसमें नाम नहीं लेता उसको एड़ी चिपा लेती है तो यह क्या है कौन सा इन्वेस्टिकेशन है यह दसमी के बच्चे को भी समझ में आता है कि इन्वेस्टिकेशन क्या है मंग उन्टा रेड़ी रागो रेड़ी इन दोनों ने कुल मिला के दस स्टेटमेंट दिये आठ स्टेटमेंट में केजरिवाल का नाम नहीं है अंतिम के दो स्टेटमेंट में केजरिवाल का नाम आता है रागो रेड़ी को बेल मिल जाती है बाकी के आठ स्टेटमेंट जिसमें केजरिवाल का नाम नहीं रहता उसको इडी छिपा लेती है तो यह आखिर है क्या कौन सी investigation है अगर आप कहते हैं section 50 PMLA में जो भी बयान हम दर्ज कराते हैं कोई भी विक्ति दर्ज कराता है तो वो बयान 164 के बराबर महत्व रखता है यानि कि निया धीस के सामने दिये गए बयान के बराबर उस बयान का महत्व है तो आपने उस कि निया धीस के सामने क्यों नहीं रखा क्योंकि निया धीस पूरी सच्चाई को समझ जाते हैं इसलिए यह एक अजीब तरीके की investigation चल रही है जिसका नसी रहना पाऊं है और जिस सरद रेड़ी ने अपनी एरेस्ट के बाद साथ करोड़ उपए बीजेपी को रिश्वत दी उस पर आप कोई करवाई नहीं कर रहे हैं किसी बीजेपी नेता से पूस्ताच नहीं कर रहे हैं उनको कभी बुला नहीं रहे हैं तो यह तो परपज पूस्ताई एक तो उन्होंने कहा कि यह वन नेशन वन लीडर के फॉर्मूले पर मोदी जी खाम करते हैं और इन्होंने पूरे विपाख्ष को निप्टाया अलग अलग राजीयों में वो चाये ममतब एनरजी के नेता और मंत्री हों वो चाये जहारखंड के मुक्ष मंत्र पूरे देश में कॉंग्रेस पार्टी के बड़े बड़े नेताओं को पगड़ाबोर के जेल में डाला तो पूरे देश में एक तो इनका काम है कि अभियान चला के तेजस्ट्री याद हो गए उनके पिता लालु यादो तो अब आप देखिए कि पूरे देश में एक तो इनका अभियान है कि पूरे बिपक्ष को पकड़ पकड़े जेल में डालो दूसरा इनका अभियान क्या है खुद बीजेपी के अंदर जो भी थोड़े बहुत भी ताकत पर नेता हैं उनको पूरी तरीके से राजनीती उनकी खतम करो अड़वानी जी की राजनीती इनो उन की राजनीती खतम कर दी वसुंद्रा राजे की राजनीती खतम कर दी डॉक्टर रमन सिंग की राजनीती खतम कर दी तो जितने भी भारती जनता पार्टी के अंदर भी बड़े नेता थे उनकी राजनीती इन्होंने समाप्त कर दी खतम कर दी अब अगला नंबर क्या है सब्सक्राइब कोई ने चाहिए जो लगता है नहीं को कोई नेता ऐसा नहीं चाहिए जो लगता है कि दूर-दूर तक उनको कहीं चुनोते दे सकता है और उनको अपने सबसे करीबी यार के लिए रास्ता बनाना है क्या योगी आइतनाथ मोदी जी के लिए चैलेंज है दूसरी बात प्रधानमंत्री कह चुके 75 साल के उमर में बीजेपी के नेता को रिटार हो जाना चाहिए यह उन्होंने आधिकारिक रूप से बया तो मोदी जी जो गारंटी दे रहे हैं इस देश की जनता को उसको पूरा कौन करेगा अमिस्सा पूरा करेगा दस साल आपने तो कुछ पूरा किया नहीं अब आप अमिस्सा के भरों से देश छोड़ना चाहते हैं तो इसलिए यह सारे प्रस्ने जो आज बहुत महत्वूर्ण प्रस्ने देश के सामने जिसको केजरिवाल साब ने उठाया देश के संविधान का मसला हो देश के आरक्षन की विवस्ता का मसला हो चुनाओ को जिस तरीके से लोग खतम कर रहे हैं राज दर राज जिसका मसला हो तो यह सारे प्रस्न उन्होंने बड़े महत्वूर्ण प्रस्न उठाये और मैं समझता हूँ कि इंडिया गडबंधन को बहुत फादा होगा केजरिवाल जी के बाहर आने से और वो प्रचार के लिए जाएंगे भी दूसरी जगों पे और आप देखिएगा कि चार जून को जो उन्होंने कहा भी है आज कि इंडिया गडबंधन की सरकार बनेगी और जो वादे हमने जनता से किये हैं उसको पूरा करेंगे अर्विन केजरिवाल के आने के बाद अब क्या कुछ तबदीलियां आप लोग अपनी रणनीती में करने वाले हैं देखे सबसे बड़ी चीज तो यही है कि पूरे देश में इंडिया गडबंधन के लिए प्रचार करने जाएंगे केजरिवाली दूसरी बात यह है कि जो मुद्दे आम आदमी की जिन्दगी से जुड़े हैं वो चाहे सोचल मीडिया के माद्दें से मीडिया के माद्दें से जनता को हम यह समझाने की कोसिस करेंगे कि भाई इन मुद्दों के नाम पर आप वोट कीजिए यह नकली मुद्दे जो चुनाओं के समय में लाते हैं कभी भैस का मुद्दा ले आए कभी बकरी का मुद्दा ले आए कभी मंगल सूत्र का मुद्दा ले आए कभी कोई मुद्दा ले आए जिसका वास्तविक्ता से कोई लेना देना नहीं होता ऐसे मुद्दों से आपका ध्यान भटकाने के लावा आपको गुमराह करने के लावा इन मुद्दों का कोई और उठाने का कोई और कारण नहीं होता तो उससे दिमाग खटा के हम बात करेंगे लोगों की जिन्दगी में कैसे उनकी दोस्वारियां दूर हो सकती है लोगों की जिन्दगी में बदलाओ कैसे आ सकता और ये अपील करेंगे लोगों को कि भई कैसे कैसे मंदजर अब याने लगें हैं और गाते गाते लोग चिलाने लगें हैं बदल डालो अब इस तालाब के पानी को कमल के फूल तो मुर्जाने लगे हैं आज देश की हालत क्या कर दी प्रधान मंत्री जी ने रोजगार की हालत देख लीजे आप आपने 20 करोन नोकरी देने के लिए कहता 10 साल में प्रधान मंत्री से पूछा गया संसत के अंदर सरकार क का जवाब है मात्र साथ लाख नोकरियां दिए उन्होंने और वह भी साथ लाख कहां दिए पता नहीं किसी को प्रधान मंत्री जी ने देश की जनता से महंगाई कम करने का वादा किया था का ता 40 रुपए में डीजल विकेगा 50 रुपए में पेट्रोल विकेगा पता नही आस्मान पर पहुंचाई सबजियां महंगी की सारे कुछ महंगा हुआ इनके समय में तीसरा वादा उन्होंने किसानों से आमदनी दोगुना करने का कहा था तो उनको धोखा दिया उन्होंने उनको लाटिया पिटवाई और जब भी उन्होंने फसल कदाम मांगा खाद झाथी नहीं जनतनमंतर के बहुरो न को गसीडव की मारा गया तो नहीं किसान के हैं ना नौजवान के हैं ना पहलोबान के ए न देश में किसी भी व्यक्ति या व्र्ग की भलाई के बारे में नहीं सूचते खाली नफ्रत फैलाओ जूट बोलो देश के लोपर राज करो तो मोदी जी की एक ही गारंटी है जूट बोलने की गारंटी और मुझे तो बड़ा आश्चर हुआ कि कैसे मोदी जी ने अडानी अंबानी का भी नाम ले लिया मतब दस साल तक आपने पूरे देश के संसाधन अडानी के नाम एक एक करके नीलाम किया कोईला उसको दिया गैस उसको दिया बिजली उसको दिया पानी उसको दिया सड़क उसको दिया स्टील उसको दिया पोर्ट उसको दिया एरपोर्ट उसको दिया धाई लाग करोड रुपय का करजा उसको दिया सब कुछ आपने अडानी के नाम कर दिया और अब आप कह रहे है टेंपू में भरबर के बोरे में भरबर के काला धन जा रहा है देश का प्रधान मंत्री कुछ भी बोलता रहेगा वो कोई सामान ने बित्ती है क्या देश के प्रधान मंत्री अगर कह रहे हैं कि काला धन अडानी अंबानी पहुचा रहे है कि टेंपू में भर भर के पहुंचा रहे हैं तो कारवाई कौन करेगा सरकार किसकी है यहां उबामा की सरकार चल लेए किसकी सरकार है भाई कि अब अरेस्ट कीजी उन लोगों को अज मुख्यमंत्री ने ये भी का कि 230 से 220 ये कुछ क्यालकूलेशन थी उनकी सीट को लेकर बीजेपी के लिए बीजेपी ये कह रहे हैं कि बीजेपी 370 पार और एंडी ये जो है वो 400 पार और यहां पर मुख्यमंत्री कह रहे हैं अर्व 200 पार का नारा है यह अपने आप में एक फरजी बेबुनियाद नारा है और ऐसे नारे प्रधान मंत्री जी दस साल में कई बार दे चुके हैं आपको मैं याद दिलाता हूं यह करके यह गए बंगाल इन्होंने का 200 पार आई 73 सीट यह गए जहारखंड इन्होंने का 65 पार अब दिल्ली नेनना का देशी पार आई 25 सीट यह करनाटक इन्होंनका एक्सओतईस पार आई 65 सीट यह रीयाना हिन्होंनों का 75 पार आई चालिस सीट आए दिली ना का 45 पार आई 8 मिजोरम इन्होंनका 211 पार 21 पार आई एक सीट अब ये कह रहे हैं चार सो पार चार सो पार जंता इनको कह रही है तड़ी पार तड़ी पार तड़ी पार इस देश की जंता इनको तड़ी पार करेगी इस बार चुनाओं में बुरी तरीके से हराने का काम करेगी और आप देख लीजेगा कि तीन सो से ज्यादा सीचफ्र यही कारण बोखला यह अप ऊइप मिल कर लड़ अरुद के प्लानिग है की अरुद बाहर हैं तो क्या इसी ठानिग है र्विंद केज्रिवाल और कोंग्रेस की तरफ आप गोपाल रहा है यह तमाम लोग मिलकर कोई प्रचार करें को जनसभा करें निश्चित रूप से उसकी रणनीत बनके उसके काम होगा भी तो कली आये हैं केजरिवाल जी और आज उनकी दो बड़ी रोट्सों का बड़ा रोट्सों का कारकरम है आगे कभी कारकरम दिल्ली म आपको और कॉंग्रेस को मिलाने में बड़ा रोल निभा रहे थे वह छोड़कर चले गए और जब छोड़कर गए तब उन्होंने अलाइंस को बड़ा मुद्दा बताया अब आदमी जब पार्टी छोड़के जाता है तो कुछ न कुछ तो बोलेगा ही उस पर मैं क्या कमेंट कर सकता हूं जब वह अपना दल छोड़के जा रहे हैं कहीं दूसरे दल में तो अपना अपनी बात को अपने काम को जायज ठहराने के लिए कुछ तो बोलेगा मनीश जी सौधिया को लेकर भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं क्योंकि लंबा वक्त हो गया है मनीश जी को भी 14 महीने तकरीबन पूरे हो चुके हैं और अभी तक बेल नहीं मिली है उनको रेगुलर बेल नहीं मिली है अभी मामला हाई कोट में है दुबारा से क्या लग रहा में सुप्रिम कोर्ट के अंदर सुनवाई हुई थी और सुप्रिम कोर्ट ने अपने और वर्डर में खुद लिखा है कि बहुत सारे सवाल जो सुप्रिम कोर्ट ने एडी से पूछे उसका कोई जवाब नहीं था हीडी के पास तो इसलिए मैं कहते रहों सेक्स यह जो पी ór प्रक डीलर्स के उपर कारवाई होगी हवाला कारवारियों पर कारवाई होगी लेकिन यह तो कारवाई जानबुच के पॉलिटीशिंस के उपर की जा रही है डेस के सबसे बहतरीं सिक्षा मंट्रियों में एक मनिस सिसोधिया को आपने पकड़ के जेल में डाल दिया क्या हासिल हो गे आपको कुछ भी इनके घर पे ना एक रुपए मिला ना उनके गां के बैंक में एक रुपए मिला कोई आपको सबूत नहीं मिलता वावजूद इसके आप और जिन जिन लोगों के यहां भ्रस्टाचार के जो कीर्तिमान स्थापित कर चुके हैं वो आपकी पार्टी में चले जाते हैं तो वो बच जाते हैं यह बड़ी विड़म बना है कि मैटर सरवोष नियाले में था और कोट ने यह कहा था कि अंत्रम जमानत देने पर हम विचार कर सकते हैं लोगसभा चुनावों के मद्दे नजर तब एडी की तरफ से एक स्टेटमेंट दिया गया था आपको लेकर यह कहा था कि आपने संजे सिंग को जमानत दी देखिए किस तरह की स्टेटमेंट दे रहे हैं जो कोट ने कहा उसका पालन कर रहे हैं मैंने किसी स्टेटमेंट में अपने बारे में अपनी भूमिका के बारे में कोट मुझे मुझे मना किया है कि आप अपनी केस में अपनी भूमिका के बारे में कुछ नहीं बोलेंगा मैं नहीं ब सविकार करता हूं 30 साल से सारजनिक जीवन में हूं मैं गुंगी गुडिया बनने के लिए थोड़ी बाहर आया हूं आया हूं तो बोलने के लिए आया हूं ना अपनी बात कहने के लिए आया हूं ना लोगतंत्र में इसी बात की तो आजादी है तो क्या चाहती है सरकार के मैं उनकी ताना साही को स्विकार करते हुए चुपचाब खामोस बैठा रहूं घर पे यह तो नहीं होगा ऐसे एक आखरी सवाल डिल्ली में साथ सीटे हैं चार पर आम आदमी पार्टी और तीन पर कॉंग्रेस लड़ रही है और पिछले दो चुनाबों से साथो की साथो सीटे बीजेपी जीत रही है इस बार क्या स्कोर रहेगा इस बार साथो की साथो सीटे इंडिया घडबंधन जीतेगा आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस जीतेगी वज़ा सबसे बड़ी इनकी तानस आही और इन्हों ने कुछ किया नहीं जनता के लिए बेरोजगारी है महंगाई है आपने उनके सबसे लोगप्रिय नेता को पकड़के जेल में डाल दिया अर्विंद केजरिवाल को तेज दिन तक इंसुलिन नहीं दे रहे हैं आतंकवादियों जैसा बेवार कर रहे हैं तो लोग अर्विंद केजरिवाल को प्यार करते हैं और आप देखिएगा कि इस चुनाव में बहुत बड़ा परिवर्तन दिल्ली में भी होगा और देश में इंडिया गड़बंदन क कि सरकार बनेगी चार जून को नतीजे सामने आएंगे तब पता चलेगा कि देश में किसकी सरकार बन रही है लेकिन संजर सिंग जिस तरीके से जाने जाते हैं अपने आकरामक अंदाज में बात करने के लिए कुछ उसी अंदाज में उन्होंने केंद्र सरकार पर भी हमला बोला और साफ तोर पर उनका कहना है कि सरकार बदलने का समय आ चुका है कामरा बेन नितीश के साथ अनुराधा तवर दलीता